नमस्ते friends, welcome to Jiya kitchen vlog. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही स्पंजी और जालीदार बेसन का ढोकला। ये घर पर आप आसानी से बना सकते हो कम टाइम में और कम बचत में। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो चलिए फिर बढ़ते हैं वीडियो की तरफ़। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी बेसन ले लिया है और इसके अंदर हम डालेंगे अब आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ऑप्शनल है, ये कलर के लिए डाला जाता है। साथ में हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। और ये मैंने लिया है आधा नींबू। आधा नींबू हम ढोकला बनाएँगे, उसका पानी बनाएँगे, उसके अंदर ऐड करेंगे। तो आधा नींबू का रस मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और एक पतला बैटर है वो तैयार करेंगे। इसका बैटर हमें ना ज़्यादा गाढ़ा रखना है, ना ज़्यादा पतला रखना है। इस तरीके से मैं पाँच से छः मिनट तक इसको लगातार चलाऊँगी। इसके अंदर एक भी गुठली नहीं होनी चाहिए। अगर इसके अंदर लम्स रहे तो ढोकला है वो हमारा बिल्कुल भी फूलेगा नहीं। तो इस तरीके से मैं पाँच से छः मिनट तक लगातार इसको फेंट लेती हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि बैटर हमारा कैसा बना है। आप इसके अंदर चाहे तो सूजी भी ऐड कर सकते हो, बेसन और सूजी का मिक्स ढोकला भी बना सकते हो, वो भी बहुत ही अच्छा फूलता है। तो ये देखिए पतला बैटर मैंने तैयार कर लिया है, ना ज़्यादा गाढ़ा है ना ज़्यादा पतला, इसके अंदर एक भी लम्स नहीं है। ये मैंने लिया है कुकिंग सोडा, तो एक चम्मच के करीब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। ना मैंने इनो इसके अंदर ऐड किया है और ना मैंने इसके अंदर दही ऐड किया है। तो उसके बाद भी आप देखोगे कि आप ढोकला है वह बहुत ही ज़्यादा जालीदार बनेगा। तो ये जो पाउडर डालने के बाद इसको लगातार तीन से चार मिनट तक और चलाएँगे हम, ताकि हमारा जो बेसन है वो फूल जाए और ढोकला हमारा जालीदार बने। तो आप देख सकते हो बेसन फूल के डबल हो चुका है। तो इस तरीके से डालने से आपका जो बेसन है वो अच्छी तरीके से फूल जाएगा। दूसरी साइड में मैंने रख दिया कढ़ाई, उसके अंदर मैंने डाल दिया है पानी और उसके अंदर रख दिया मैंने जाली। अब हम लेंगे एक भगोना, भले छोटी थाली हो या जो भी आपके पास भगोना है उसके अंदर डाल दे डाल देंगे सारा का सारा बैटर और उसको हम पहले अच्छे से घी या तेल से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे ताकि ढोकला है वो बनाने के बाद उतारेंगे तो वो आसानी से उतर जाए। ये मैंने एक थाली ली है, इसके अंदर मैंने घी डाल दिया है और इसको अच्छे से हाथों से ग्रीस इस तरीके से ग्रीस कर लेते हैं। अब इसके अंदर सारा का सारा बैटर मैं डाल देती हूँ।
तो ये देखिए सारा बैटर मैंने इसके अंदर डाल दिया है। आप देख सकते हो ये जो थाली है वो हाफ हुई है बैटर डालने के बाद। ढोकला बनने के बाद आप देखोगे कि थाली से ऊपर तक इसका ढोकला है वो हो जाएगा। तो ये जाली मैंने रख दी है और इसके ऊपर मैं रख देती हूँ अपनी जो थाली है वो, और इसको ढक के मैं पंद्रह मिनट तक पकाऊंगी मीडियम फ्लेम पर। ना ज़्यादा लो रखना है ना ज़्यादा हाई करना है। दूसरी तरफ हम कर लेते हैं इसका पानी ढोकले का। तो तेल के अंदर मैंने राई डाल दी है और हरी मिर्च डाल दिया है, कड़ी पत्ता डाल दिया है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे दो गिलास पानी। पानी अच्छी तरीके से उबाल आने तक हमें पकाना है। साथ में हम ऐड करेंगे चीनी है, नींबू है और नमक। तो इधर हमारा ढोकला पक रहा है, देख सकते हो आप कितना फूल चुका है। दूसरी साइड हमारा पानी में भी उबाल आ चुका है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और पानी को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए ढोकला है वो हमारा कितना पक चुका है, हमने कितना बैटर डाला था और ढोकला हमारा कितना पक चुका है। इस तरीके से हम चक्कू से चेक कर लेंगे। अगर चक्कू के चिपक के आ रहा है तो इसका मतलब है ढोकला कच्चा है, तो लेकिन चक्कू के हमारा बिल्कुल भी नहीं चिपका। इसको मैंने 10 मिनट के बाद प्लेट के अंदर निकाल लिया है। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है हमारा ढोकला। अब इसको चक्कू की सहायता से हम पीसेज में कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसके पीस है वो कट कर लेती हूँ। इसके बाद उसके ऊपर डाल देंगे हम ढोकले का पानी और इसको आप थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ठंडा होने के बाद ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आप देख सकते हो कितना जालीदार ढोकला बन के हमारा तैयार हुआ है। बिल्कुल बहुत ही टेस्टी और अच्छा ढोकला बन के हमारा तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप घर पर कम टाइम में, कम बचत में ढोकला आसानी से बना सकते हो। मार्केट से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा है और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।